टीवी सच साहस सरोकार मुकामा और गोपाल गंज में नितीस के चुनाओ प्रचाद नहीं करने का पड़ेगा सर शुशील मोदी ने रसीपी को लेकर भी कही बड़ी बात सहरसा में पूरुसांसद आनंद मोहन जेल से आएंगे बाहर 15 नवंबर तक के लिए मिला पैरॉल बेतिया में कुस्ती दंगल प्रतियोगता का हुआ आयोजन अखाडे में पहलवानों ने दिखाए अपने दाव पेज बेतिया में पुलिस की अवैद खननन पर बड़ी कारवाई अवैद बालू लदे ट्रेक्टर वा ट्रॉली को किया जप्त बिहार के सरकारी सुक्षकों के लिए दो बड़ी खुश खबरी वेतन के लिए सुक्षा विभागने जारी की राशी नमस्कार मैं हुमा यूरी स्रवासताव आप देख रहे हैं प्रायम टीवे शुरू करते हैं बिहार की खबरों के साथ बेतिया के बैखुंडवा में उप प्रमुख जैसा खातून द्वारा आंगनवाडी केंदर का जुडो धार किया गया तो वहीं प्रखंड विकास पदाधिकारी चंद्र गुप्त बैठा प्रखंड प्रमुख निहारिका नूतन थाना अध्यक्ष अनन्त राम ने सयुक्त रूप से आंगनवाडी केंदर का फीता काट कर उधखाटन किया इस दोरान कालितरम में उपस्तित गरीब दलित महिलाओं के बीच शौल वित्रड किया गया साथ ही प्रमुख निहारिका नूतन और उप्रमुख प्रतिनिधी जावेद खान ने दलित समुदाय के ग्रामिडों के बच्चों को पढ़ने भेजने के लिए प्रेरित किया मौके पर CDPO समेत अन दर्जनों गड़मान वेक्टी मजूद रहे साथ हे उन बच्चों के अभीबाव को बहुत बरीब है उनके प्रिष्ट्सा और गरीब जन किया गया है हम लोंको ने सबसे उपिछ की है उपने बच्चे को यहां पढ़ने की बिलेजिए चिरशा का कि दिद्रशा खाने इलने हैं के इंदर नहुंग है गोपाल गंज की ततकाली डियम जी कृष्टनया हत्याकांट में पिछले 15 सालों से सहर साजेल मिबंद सांसद वाक कदावर नेता आनंद मोहन 15 दिन के पैरॉल पर रिहा हो रही है बताया जा रहा है कि उन्हें यह पैरॉल एक परिवारी कारक्रम में शामिल होने के लिए दी गई है वहीं इस मामले में सहर साजेल आनंद श्यर्मा जानकारी देते हुए कहा कि बिहार सरकार के जेल आईजी के द्वारा सहर साजेल सुप्रीटेंडन को पत्र आया है जिसमें क पत्र आ गया है जेल सुप्रीटेंडनेंग महदे को कि 15 दिन के लिए पेरोल पे पूर्व सांसर अन महंजी को पेरोल पे बहार किया गया है 15 नॉमबर तक के लिए पेरोल है और यह रीजन जो दिया गया था वो है कि उनकी बेटी का इंगेजमेंट है और बुड़ी मा है उ पर्व का शुभारम हुआ है प्रशासन की तरफ से पर्व को देखते हुए सभी तैयारियां पूरी हो चुकी है पर्व को देखते हुए 400 प्रवासियों के आने की संभावना जताई गई है श्रधालू की सुबधा के लिए आवासन अस्थल मुक्त इरिक्षा का परिचालक किया गया है साथ ही पूरे परिसर को सिस्टीवी के माध्यम से मौनिटरिंग की जा रही है जिला अधिकारी शासांक सुभांकर आवासन अस्थल पर मेडिक करल कैम्प लगा कर 300 से जादा लोगों का इलाज किया साथ ही पूरे परिसर में सुरक्षा विवस्था के संबंद क कड़े इंतजाम भी किये गए हैं बोले कर जम कर बवाल हुआ हात्या की वारदात के बाद सड़क जाम और प्रदर्सन के बाद मृतक के पर जनवा इस्थानी लोगों ने नगर थाना अध्यक्षए खिलाप प्रदर्सन करते हुए थाना अध्यक्षए तमाम पुलिस कर्मियों का घेराओ कर दिया और आरोप एक युवक उसके घर से बाहर निकाल गिरफतारी की मांग कर रहे थे इस घटना की सूसना मिलते ही मौके पर पहुचे SDPO हिमानशुक कुमार की निगरानी में आरोपी के घर की तलाशी ली गई इस जोरान देशी कट्टा, देशी पिस्टल, जिन्दा कार्तूस के साथ खोखा पुलिस ने बरामत किया है और आगे की कारवाई में जुट गई है कि पूलिस आई थी जो जो लड़का का मौडर हुआ है उसी मौडर का जो सबूत है उसको मिटा रहे तो हम लोग पता चला कि मोहिला और चार बदमाज के साथ पुलिस आई हुई है तो हम लोग शेप किया कि वाज़ेशा क्यों है वो पर्सो जो सिंगी में एक घर में दो जो मुर्सी सरजिन के समय जो हत्या हुई थी और इंज्रीज हुई थी उसी कानुस अंधान करने के लिए जो लोग और जैसे हमें यह सब बात पता चलिए तो हम लोग सब आप जैसा की देख रहे हैं कि भारी पुलिस बढ़ और भी निस्पक्श इंस्पेक्टर्स और थाना कि उनको लाया गया उनके सामने सर्ची गई उनके कंफेशन के हतियार भी और भी खोक्टे कौन कौन से हतियार मिल पशिम चंपारण के राम नगर में एक घर में अचानक आग लग गई घर वाले जब तक कुछ समझ पाते तब तक आग के लपटे तेज हो चुकी थी गाँवालों सभी लोग मिलकर आग पर काबू पाते तब तक घर के साथ साथ घर में रखी मोटर साइकल एक बकरी के साथ दो मवेशी भी जल चुके थे जिसमें मवेशी की जान ग्रामीडों के द्वारा बचा ली गई लेकिन मोटर साइकल और बकरी और घर में रखे लाखों की सामान जल गए तो वहीं सूचना मिलते ही मौके पर पहुची फायर ग्रेट की गाड़ी ने आग पर काबू पाया ल बेटिया की नरक्तिया गंज के शिकारपूर पुलिस ने अवैद खनन को लेकर बड़ी कारवाई की है बता दे कि पुलिस अवैद खनन को लेकर लगातार कारवाई कर रही है इसी क्रम में शिकारपूर थाना पुलिस को अगस्त के दोरान अवैद बालू लदा एक ट्रेक्टर वा ट्रॉली को जब्त किया है जिसको लेकर पुलिस अधिकारी ने बताया कि बालू के संबन में गुप्त सूचना मिली थी जिसके बाद सित्वापूर गाउं के हड़ बोड़ा नदी में कारवाई की गए और आवैद कारवार के खिलाफ ये कारवाई आगे भी जारी रहे गे बेतिया के नरक्तिया गंज प्रखंड परिसर इस्थित इकिसान भवन में ऑनलाइन आवेदन करने वाले किसानों के बीच अनुदानित बीच का वित्रण शुरू किया गया है प्रखंड मुख्याले इस्थित किसान भवन में तरोई का पैकेट किसानों के बीच 100% अनुदानित मूल पर वित्रित किया जा रहा है इसके लिए ओनलाइन आवेदन किशानों को करना अनिवार होगा इस बीच को प्राप्त करने के लिए किसानों का पंजी करन करना जरूरी है ताकि OTP के माध्यम से किसानों को इस योजना का लाब दिया जा सके हर पंचायत के किसानों को इस योजना का लाब दिया जा रहा है बेतिया में नरक्टिया गंज प्रखंड शेत्र के सत बरिया गाउं में कुस्ती डंगल प्रतियोगता का आयोजन किया गया ये डंगल प्रतियोगता समा से भी अब्दुल मली की अधक्षता में की गई इस दोरान खाडे में पुरुष पहलवानों ने अपने अपने दाओ पेज दिखाए। पुर्पुलिस टीम के विने कुमार पांडे सहित पुलिस बल शामिल थे। जो अच्छे पलेयर होते हैं ना फिरे किसी प्रकार का हो उसको उसके आवहां को नोगिया दिखाए। खबर पश्चिम चंपारन बेथिया से है जहां राज इस तरी कारकरम के तहत भागपा माले के खेका ग्रामस कारकरताओं ने पार्टी कार्याले में मार्च निकालते हुए शेहर का फ्रमड कर प्रखंड कार्याले के समक्ष धर्णा प्रदर्शन किया। प्रदर्शन कर साथी बेलवा नहर का सफाई कर सिचाई हे तु नियमित पानी आपूर्ती की गारेंटी दिलाने की मांग किया और विभीन मुद्दो को लेकर प्रखंड से लेकर अचल की अधिकारियों के खिलाफ नाराजगी जाहिर कर धर्णा प्रदर्शन किया है। प्रश्टा चार काड़ा बना हुआ है। लोगों को गिरफतार किया गया है। इसकी जानकारी सिटी एसपी सुभहम आर ने दी उन्होंने कहा कि कान का खुलासा करने के लिए सहायक पुलिस अधिक्षक नगर के नेतृत में एक छापे मारे दल का गठन किया गया है। और सूचना के आधार पर त्वरित गटी से कारवाई करते हुए मामले में दो लोगों को गिरफतार किया गया है। और इन पर आगे की कारवाई की जा रही है। भागलपूर जिला कहल गाओं शुशु विद्या मंदिर में सांसद अजय मंडल अपने लगभग सौकार करताओं के साथ तोड़ फोड़ की और विद्याले खाली करने का दबाव बनाने रगे। जब इसकी सूशना प्रधाना चार को दी गई तो उन्होंने बताया कि विद्याले में समधिर जमीन का मामला लगभग 12 साल से नियाले में चल रहा है। अगर नियाले का आदेस होता है कि वह विद्याले खाली करें तो तुरंत खाली हो जाएगा। तो वहीं सांसद महोदा ने नजदी की थाना कहल गाओं में प्रधाना अध्यापक के विरुद FIR दरज कराया है जिसमें उन्होंने बताया है कि प्रधाना अध्यापक द्वारा उनके साथ दूर बेवहार किया गया है जिससे उनके पद एवम गरिमा पर ठेस पहुची तो कल जो दरवाजा खुला इसके बाद क्या हुआ आप क्या देख रहे हैं। स्वानसाद महोदे के अंदर घुषने के बाद लगवग 200 आदमी के आज़ पास उनके साथ जो है कंपस के अंदर घुषा है। सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करें। और यह जो कल की घटना है, कल एक नवंबर की घटना है, छट और दिपावली के कारन विद्यालय आठ दिनों से बंद था। और दो तारी को विद्यालय खुलने वाला था। तो एक तारी को हमारे सभी सफाय कर्मी और दो आचारे जी यहां विद्यालय केंपस में आए हुए थे सफाय कार्ज करवाने है तो। को सवयोग नहीं ब्लाने हैं। अपने सरों ने कॉल शाए हैं? ने हम को कि जानते ही कि हम लोकल है नहीं हम भागालपूर से हैं और किनी वो जानते ही नहीं हैं। 12-15 साथ से वहां विद्यालय आते हैं। कि हम ने किसी को बुलाया नहीं और पुलिस लेख वतल नहीं बुलाया होगा। यथी MP साथ आये थे, उस प्रौटकल होता है, तो पुलिस को आना होता है। वह लोग अपने साय के बुलाया नहीं। परन्तो, Sir, पुलीस ने ऐसा कुछ बीच बचाव नहीं किया अंदर निस्राखाया हूँ? नहीं, नहीं, वो लो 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 मुख दासा खड़े तो नहीं कुछ नहीं किया. वो, Sir, यहाँ अपने परेसर में खड़े था या बाहर गें वो परेसर नहीं? मोतिहारी में रुपए के लें देन में 16 साल की वक का अपहरण हो गया, बता दें कि पताही प्रखंड के जीहुली पंचार्थ के सरपंच रितेस कुमार के भतीजे का अग्यात अपराधियों ने अपहरण कर लिया. परजनों का रो रोकर बुरा हाल है. परजनों ने मुफसिल थाने में कुमार सहित पांच लोगों के खिलाफ आवेदन दिया है. इसके बाद पुलिस आगे की कारवाई में जुद गई है. नालंदा में नाच पोग्राम के दोरान हथियार लहराने का एक वीडियो सोशल मीडिया पर टेजी से वाइरल हो रहा है. मामला हरनौ थाना शेत्र के जगतपुर गाउं का है वाइरल वीडियो में कुछ युवा की स्टेज पर कटा लेकर नर्दकियों के साथ डांस करते देखे जा रही है. ग्रामिडों ने पुलिस प्रशासन को हाथियार वाला वीडियो भेज कर कारवाई की गुहार लगाई है तो वहीं ग्रामिडों की माने तो गाउं के ही चार युवक इसमें शामिल हैं. मामले में हरनौ थाना अध्याक्ष देवानंद श्यर्मा ने बताया कि उन्हें वाइरल वीडियो के संदर में जानकारी मिली है. पुलिस आरोपित युवक की पहचान कर उनके खिलाफ कारवाई में जुट गई है. नवादा के मुफसल थाना शेत्र के खराट मोड के समीब ट्रेक्टर्ण से गिर कर एक युवक की मौत हो गई. गटना की सूचना मिलते ही, मुफसल थाने की पुलिस ने शब को अपने कबजे में लेकर पोस्माटम के लिए नवादा सदर अस्पताल भेज दिया. तो वहीं परजनों का रो रो कर बुरा हाल है, फिलहाल पुलिस आगे की कारवाई में जुट गई है. सहरसाड यम आननद शर्मा ने जिलहास्पताल में बने हाई टेक आटी PCR लेब का फीटा काट कर उधगाटन किया हाई टेक सुवधाओं से युक्तिस लेब में कोरोना के संदिग मरीजों की जाच की विवस्था आटी PCR के तहट मुफ्त में हो जाएगी उधगाटन के बाद डियम ने कहा कि सदर अस्पताल में बहतर स्वास्त सुवधाओं के लिए आटी PCR लेब का उधगाटन किया गया है इस लेब से एक साथ 600 सेंपल की जाच की जा सकेगी जिलाधिकारी ने कहा कि आने वाले समय में इस लेब का उप्योग अन वाइरल डिसीज के जाच में भी उप्योगी साबित होगा अरस का विस्था है कि हमारा सहरसा में हमारे हॉस्पिटल में कुछ की अब आटी PCR लेब है इसके लिमिट अब हमारा है कि हम 600 सेंपल पर डे अराम से टैकल कर सकते हैं और ये एंड टू एंड इसमें कम्प्लीट सेट अफ है और ये सिर्फ अभी तो पोविट के लिए है बट ये अधर भी जो हमारी वाइरल डिजीजेज हैं उसमें भी ये लाब हमें काम आईगी आने वाले समय में और इसके वज़े से अब हमें एक इंफ्राइस्ट्रक्चर पॉइंट अफ्यू से एक और मजबूत अस्तम्प होस्पिटल में मिलेगे नवादा नगर थाना शेत्र के बढ़ी दरगा मोहले में जमीनी बिवाद में देर राद दो घारों में जम कर गोली बारी हुई वहीं इस घटना की सूचना पर पहुची पुलिस ने कई खोका को भी बरामत किया है पिर्ता ने इस घटना की लिखित शिकायत नगर थाना की पुलिस को दिया है पिर्ता ने बड़ी दरगाहन निवासी जदियू के वरिष्ट नेता अनवर भट और उसके पुत्र और कई लोगों पर गोली बारी करने का आरूप लगाया वहीं इस घटना में इलाके में संसनी फैल गई है वहराल पुलिस मामले की चान भी इन में जुट गई है बिहार की खबरों में इतना ही देज़ुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहे है प्राइम टीवी प्राइम टीवी सच साहस सरोकार